एक दिल दहलाने वाला वाक़ा, एक दिल मलूल वाक़ा अब भी जो है शुमाली कश्मीर में पेश आया है, जिसमें एक लड़के ने अपनी माँ को कत्ल कर दिया। कहने में हमें हिचकिचाहट होती है कि ऐसा भी मामला होते हैं कि एक बेटे ने अपनी माँ को ही कत्ल कर दिया। जो माँ अपने बेटे के लिए क्या नहीं करती है, लेकिन आज Rafiabad गांव में एक बेटे ने अपनी माँ को कत्ल कर दिया। शिमाली कश्मीर के Baramulla ज़िले के Rafiabad गांवों में हिलाकर रख देने वाला एक वाक़ा पेश आया। एक बेटे ने अपनी 40 साल माँ को कत्ल किया। ये माँ को कत्ल किया, उसके बाद वहाँ पे मकामी लोग और पुलिस वहाँ पे पहुँची और उसको अरेस्ट किया, उसको गिरफ़्तार किया। बताया जा रहा है कि ये जो लड़का है ये पेशे से driver है। उसके बाद इसमें मामला भी दर्ज किया गया। इसमें बता दिया कि एक तेज़धार हथियार से उसने अपनी माँ पे हमला किया, जिसके नतीजे में वो ज़ख्मी हुई। उसके बाद उसको नज़दीकी हॉस्पिटल में लिया गया था, लेकिन तब तक उसने दम तोड़ दिया था। उन तमाम नौजवान, उन तमाम बेटों से गुजारिश की जाती है कि वो अपनी माँ की इज़्ज़त करें, अपनी माँ का वो दिन याद करें जब वो कुछ कर नहीं पाते थे। यही माँ है जो उंगली से उसको चलाना सिखाती है। यही वो माँ है जो अगर बच्चा कुछ बुखार होता है तो वो पूरी रात उसके लिए जागती थी। ये वही माँ होती है जो बच्चों के लिए रोती है, हर किसी के पास गिड़गिड़ाती है। लेकिन ये जो वाक़ा पेश आया Rafiabad शिमाली कश्मीर में, जिसने शर्मसार किया है पूरी इंसानियत को कि ऐसे भी लोग इस दुनिया में जी रहे हैं जिन जो अपनी माँ को ही कत्ल कर रहे हैं। इन वाक़ाओं को रोकना होगा, हमारी अपनी सोच को बदलना होगा। इस वाक़े में जो एफआईआर भी दर्ज की गई है, वाक़ा दर्ज किया गया है। इसकी जो ये वाक़ा है, मैं एक बार फिर बताऊं, ये Rafiabad शिमाली मशरिक़ी Baramulla ज़िला का है, जिसमें एक लड़के ने अपनी ही चालीस साल माँ को कत्ल किया। मज़ीद अपडेट के लिए आप देखते रहिए the alert.